मैंने कांग्रेस में कोई आधिकारिक तौर पे काम नहीं किया है, तो मैंने कोई छोड़ के नया कुछ नहीं किया है। ये मेरा श्री गणेश है आज पहली बार।
प्रधानमंत्री मोदी जी का क्या काम आपको प्रेरित किया?
मुझे मैंने बोला ना, महिला रिजर्वेशन, नारी शक्ति वंदन महाविधेयक जो उन्होंने लाया है, उससे मैं बहुत प्रभावित हुई, क्योंकि इस भारत में जो 50% महिला है उनको 33% जो आरक्षण मिला है, तो एक प्रकार से जात पात क्षेत्र कुछ नहीं देखा जाता है, वहाँ आपको इक्वल अपॉर्चुनिटी है। तो उससे
भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ी जीत के रूप में वरिष्ठ कांग्रेस नेता और पूर्व केंद्रीय गृह मंत्री शिवराज पाटिल की बहू अर्चना पाटिल ने लोकसभा चुनावों के पूर्व शनिवार को भाजपा में शामिल होने का फैसला किया। ये कदम क्या भाजपा के लिए महाराष्ट्र में उनकी स्थिति को मजबूत करेगा? क्या ये भाजपा के लिए मराठवाड़ा क्षेत्र में उनके प्रभाव को बढ़ाने का हिस्सा है? नमस्कार, आप देख रहे हैं। अर्चना पाटिल ने महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और भाजपा के राज्य इकाई अध्यक्ष चंद्रशेखर बवांकुले की उपस्थिति में मुंबई में भाजपा में शामिल होने का ऐलान किया। शिवराज पाटिल, जो महाराष्ट्र के मराठवाड़ा क्षेत्र के लातूर से हैं, यूपीए-1 सरकार के दौरान केंद्रीय गृह मंत्री थे, लेकिन 26/11 मुंबई आतंकी हमलों के बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। उससे पहले उन्होंने लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में भी कार्य किया था। इस अवसर पर फडणवीस ने कहा कि अर्चना पाटिल सामाजिक कार्य से जुड़ी हुई हैं और उनका भाजपा में शामिल होना पार्टी की लातूर और मराठवाड़ा क्षेत्र में मदद करेगा। इस कदम को भाजपा के प्रयासों का हिस्सा भी माना जा रहा है, जो मराठवाड़ा क्षेत्र में अपनी संभावनाओं को मजबूत करने के लिए है। पिछले महीने महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चव्हाण, जो मराठवाड़ा के नांदेड़ क्षेत्र से हैं, उन्होंने भी भाजपा में शामिल होने का फैसला किया। अर्चना पाटिल ने कहा कि वो पिछले 2 दशकों से सामाजिक कार्य से जुड़ी हुई हैं। उन्होंने राजनीति के लिए भाजपा को चुनने का फैसला किया। आपको बता दें कि अर्चना पाटिल का भाजपा में शामिल होना एक महत्वपूर्ण घटना है, जो भाजपा के लिए महाराष्ट्र में उनकी स्थिति को मजबूत कर सकता है। ये कदम भाजपा के लिए मराठवाड़ा क्षेत्र में उनके प्रभाव को बढ़ाने का हिस्सा है। इसके अलावा ये घटना भाजपा के प्रयासों को दर्शाती है, जो मराठवाड़ा क्षेत्र में अपनी संभावनाओं को मजबूत करने के लिए है। इसके अलावा ये घटना भाजपा के प्रयासों को दर्शाती है, जो मराठवाड़ा क्षेत्र में अपनी संभावनाओं को मजबूत करने के लिए है। ये घटना भाजपा के लिए एक महत्वपूर्ण उत्कर्ष का प्रतीक है, जो उनके लिए नई आशाओं और संभावनाओं का द्वार खोलता है। ये घटना भाजपा के लिए एक नई शुरुआत का संकेत देती है, जो उन्हें नई चुनौतियों का सामना करने और नई ऊंचाइयों को छूने की दिशा में ले जाती है। हमारे अगली वीडियो में हम अर्चना पाटिल के भाजपा में शामिल होने के प्रभाव को और अधिक विस्तार से देखेंगे। हम उनके योगदान को महसूस करेंगे और भाजपा के लिए उनके शामिल होने के प्रभाव का विश्लेषण करेंगे। हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए मुझे इजाज़त। धन्यवाद।